हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। और अगर आपका बजट है छः लाख रुपए का तो आपके लिए मैं लेके आया हूँ Nissan Magnite XE base model. क्या क्या फीचर्स हैं इसके अंदर, क्या प्राइस है, सभी चीज़ मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखें। इंजन की बात करें तो इंजन इसके अंदर B four D one point zero N A petrol engine मिलता है जो नौ सौ निन्यानवे सीसी में आता है। इकहत्तर पॉइंट दो B H P power generate करता है बासठ सौ पचास आर पी एम पर और टॉर्क छियानवे एन एम पावर जनरेट करता है पैंतीस सौ आर पी एम पर। तीन सिलेंडर इंजन इसके अंदर आपको मिलेगा। मैनुअल ट्रांसमिशन में ये मॉडल आप देख रहे हैं। और बात करें इस कार के डिमेंशन और कैपेसिटी की तो लेंथ इस कार की आपको उनतालीस सौ पचानवे एम एम मिलेगी। वहीं पर विड्थ सत्रह सौ अट्ठावन एम एम, हाइट पंद्रह सौ बहत्तर एम एम और इसमें आपको व्हील बेस पच्चीस सौ एम एम के देखने के लिए मिल जाएंगे। कर्व वेट इसमें नौ सौ उनतालीस के जी यानी नौ कुंटल उनतालीस किलो वजन भी इस कार के अंदर आपको देखने को मिलेगा। और यहीं पर फ्रंट पे देखते हैं, सबसे पहले तो निसान का यहाँ पर आपको लोगो मिलेगा, कुछ ग्रिल इस टाइप में आपको देखने को मिलेगी, क्रोम ग्रिल मिल जाती है यहाँ पर, तो काफ़ी अच्छे फीचर्स तो फ्रंट में आपको देखने को मिलेंगे। है इंडिकेटर मिल जाते हैं, हेलोजन हेडलाइट मिल जाती है, एडजस्टेबल है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं तो काफ़ी अच्छा है, डुअल टोन में फ्रंट बम्पर आपको देखने को मिलेगा। नीचे का ग्राउंड क्लियरेंस आपको दो सौ पाँच एम एम का मिलेगा, तो काफ़ी बड़ा ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पर इस कार में आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर साइड प्रोफाइल कुछ फ्रंट में ऐसी देखने को मिलेगी। बात करें टायर प्रोफाइल की तो यहाँ पर ये आपको व्हील कवर एलॉय व्हील के फीलिंग करवाते हैं, लेकिन एलॉय व्हील इसमें नहीं मिलते। फ्रंट में डिस्क ब्रेक देखने को मिलेंगे, ऊपर की साइड में दो वाइपर आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहीं पर magnite लिखा हुआ है, Nissan magnite, और इंडिकेटर यहाँ पर मिल जाता है। Rear view mirror black colour में आपको देखने को मिलेंगे। ऊपर की साइड में रूफ रेल कुछ इस टाइप से आपको देखने के लिए मिल जाती है। पावर एंटीना यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और गेट को ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पर डुअल टोन में गेट आपको देखने को मिलेगा। और गेट पर क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं तो यहाँ से आप जो है लॉक अनलॉक कर सकते हैं, गेट को यहाँ से खोल सकते हैं, बंद कर सकते हैं और रियर व्यू मिरर को मैनुअल तरीके से सेट कर सकते हैं। चारों विंडो पावर का ऑप्शन मिल जाता है और विंडो को लॉक करने का ऑप्शन मिलता है। डुअल टोन में पूरा गेट आपको देखने को मिलेगा। नीचे की साइड में देखेंगे तो कुछ स्पेस, बोतल होल्डर, स्पीकर का ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाएगा, स्पीकर का ऑप्शन मिल जाता है। तो ये काफ़ी अच्छे फीचर्स यहाँ पर गेट पर आपको देखने को मिल जाते हैं बेस मॉडल में। सीट प्रोफाइल की बात करें तो एडजस्टेबल सीटें आगे पीछे इसको कर सकते हैं, हेडरेस्ट एडजस्टेबल मिल जाते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर सीट बेल्ट मिल जाती है। जबकि इतने ऑप्शन यहाँ पर फीचर्स जो हैं अदर कारों के अंदर नहीं मिलेंगे बेस मॉडल में। नीचे की साइड में तीन पैंडल मिल जाते हैं और यहीं से देखते हैं तो यहाँ से लाइटों को आप सेट कर सकते हैं, की लगा सकते हैं, यहाँ पर लाइटें जला सकते हैं और इंडिकेटर जला सकते हैं। यहाँ पर एसी वेंट मिल जाता है और केबिन कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा, पूरा डुअल टोन में, बेस मॉडल डुअल टोन में मिल जाता है, तो काफ़ी अच्छा है। और यहाँ से देखेंगे तो यहाँ से बोनेट को ओपन करने का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से जो है आप देखेंगे तो ये स्टीयरिंग को एडजस्टेबल कर सकते हैं, तो भाई बेस मॉडल में और कहीं नहीं मिलेगा, इस, इस कंपनी में मिलेगा। और निसान का लोगो मिलता है स्टीयरिंग पर, एयरबैग मिल जाता है, डुअल टोन में पूरा स्टीयरिंग मिलेगा, काफ़ी अच्छा इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टीयरिंग मिलता है यहाँ पर। ग्लव कंपार्टमेंट की बात करें तो इसके अंदर आपको डिजिटल क्लॉक और डिजिटल ऑटोमीटर जैसे फंक्शन मिलेंगे। लो फ्यूल वार्निंग लाइट का ऑप्शन मिल जाता है, गियर शिफ्ट इंडिकेटर मिल जाता है, तो ये काफ़ी अच्छा है। यहाँ से आप पासिंग भी कर सकते हैं, यानी कि पास दे सकते हैं। यहाँ से आप बाइपर चला सकते हैं। यहाँ पर दो एसी वेंट मिलते हैं। यहाँ पर ये जो टच स्क्रीन सिस्टम देख रहे हैं ये एसेसरी में अलग से आएगा। म्यूजिक के नाम पर इस कार में कुछ नहीं मिलता बेस मॉडल में, इससे ऊपर वाले मॉडल में मिल जाता है। यहाँ से चारों इंडिकेटर को एक साथ जलाया जा सकता है और ये लॉक अनलॉक किया जा सकता है। एसी हीटर का पूरा सिस्टम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं एसी को। और यहाँ पर देख सकते हैं कुछ स्पेस है और गियर लीवर कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा, फाइव फॉरवर्ड एक रिवर्स में, और काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर बारह वोल्ट का आउटलेट मिल जाता है, कुछ स्पेस मिल जाता है, डुअल टोन में पूरा सिस्टम यहाँ पर देखने को मिलेगा। हैंड ब्रेक मिल जाएगा, कुछ यहाँ पर कप होल्डर मिल जाते हैं, कुछ स्पेस मिल जाता है और यहाँ पर जो है सीट बेल्ट को आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो सभी सीटों पर सीट बेल्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी इस कार के अंदर। ऊपर की साइड में डे नाइट वाला मिरर मिल जाएगा और यहाँ से लाइटों को आप जला सकते हैं और यहाँ से अभी ये जली नहीं तो ये जला सकते हैं। और यहाँ पर सनवाइज़र पर आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है और यहाँ पर ड्राइवर वाला जो सनवाइज़र है इस पर वैनिटी मिरर नहीं मिलता, हैंडल मिल जाता है यहाँ पर पकड़कर बैठने के लिए। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी। केबिन काफ़ी प्रीमियम लुक अंदर से देता है, काफ़ी अच्छा लगता है यहाँ पर। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी। अब हम दूसरे वाले डोर पर चलते हैं और वहाँ पर देखते हैं कि हमें क्या-क्या देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ से देखते हैं तो प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिल जाएगी। Nissan magnite लिखा हुआ है, इंडिकेटर मिल जाता है, rear view mirror different colour में आपको मिलेगा और गेट पर कुछ इस टाइप से डुअल टोन का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा मिलता है। यहाँ पर पावर विंडो का एक ऑप्शन हो जाएगा और ये आप देख सकते हैं, ये सारे फीचर्स वही मिलेंगे जो दूसरे वाले गेट पर आपको मिलते हैं। अंदर की साइड में देखते हैं तो एयर बैग मिल जाता है, एसी वेंट मिल जाता है, ग्लव बॉक्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पर इस कार के अंदर आता है। और यहाँ पर आप देखेंगे सीट प्रोफाइल को तो एडजस्टेबल सीट है, आगे पीछे इसको कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा है। और ऊपर की साइड में यहाँ पर एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाएगा और सीट बेल्ट का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा। तो फ्रंट का तो ये सारा फीचर्स मैंने आपको बता दिए क्या-क्या मिलता है इसमें। तो काफ़ी अच्छा लुक मिल जाता है, प्रीमियम लुक मिलता है फ्रंट में डुअल टोन में। अब हम बैक डोर पर देखते हैं हमें क्या-क्या मिलेगा। तो यहाँ देखेंगे तो पावर विंडो का ऑप्शन यहाँ पर भी देखने को मिल जाएगा। चारों विंडो पावर का ऑप्शन मिलता है इस कार के अंदर। यहाँ से आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। कुछ स्पेस, बोतल होल्डर, स्पीकर का ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ पर सीट बेल्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। सीटों को फोल्ड किया जा सकता है यहाँ से लीवर को अप करके और यहाँ पर हेडरेस्ट मिल जाते हैं एडजस्टेबल वाले बैक सीटों पर। और यहाँ पर देखेंगे तो कप होल्डर यहाँ पर नहीं मिलते, आर्मरेस्ट नहीं मिलते पीछे वाली सीटों पर।
और ये प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी। और लेग रूम काफ़ी है, स्पेस काफ़ी है इस कार के अंदर, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो काफ़ी स्पेस ये आप देख सकते हैं, अच्छा खासा स्पेस इस कार के अंदर आपको पीछे की साइड में देखने को मिल जाएगा। यहाँ से देखेंगे तो यहाँ पर आपको लाइट मिल जाती है और पीछे वाली सीटों पर भी हैंडल मिल जाएंगे दोनों तरफ पकड़ कर बैठने के लिए। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से पीछे की साइड में मैंने आपको दिखा दी। यहाँ पर डैशबोर्ड लग जाएगा तो लुक काफ़ी अच्छा आ जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं इसके सेफ्टी फीचर की। तो इसमें एबीएस सिस्टम मिलता है, पावर डोर लॉक मिलता है, चाइल्ड सेफ्टी डोर लॉक मिलता है, दो एयरबैग मिलते हैं, ज़्यादा एयरबैग इस मॉडल में नहीं मिलेंगे। सीट बेल्ट वार्निंग का ऑप्शन मिल जाएगा और इसमें रियर सीट बेल्ट भी मिलती हैं। सीट बेल्ट सभी सीटों पर आपको देखने को मिलेंगी, एडजस्टेबल सीटें हैं। तो फीचर्स ये मिल जाते हैं सेफ्टी के नाम पर, बाकी तो और कुछ नहीं मिलता। लेकिन इसका interior काफ़ी प्रीमियम लुक यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा इसके interior में। पीछे की साइड में देखते हैं तो यहाँ पर व्हील के अंदर ड्रम ब्रेक आपको देखने को मिलेंगे, डिस्क ब्रेक देखने के लिए नहीं मिलते। आगे डिस्क ब्रेक मिलते हैं, पीछे ड्रम ब्रेक। यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर एलईडी टेल लाइट आपको देखने के लिए मिल जाएंगी और यहीं पर पीछे की साइड में वाइपर देखने के लिए मिलेगा, डिफॉगर का ऑप्शन मिलेगा, लाइट मिल जाती है, पावर एंटीना, निसान का लोगो, magnite लिखा हुआ। और यहीं पर बूट स्पेस की बात करें तो काफ़ी बड़ा बूट स्पेस इस कार के अंदर मिलेगा, तीन सौ छियासठ लीटर का। ये ओपन नहीं हो पा रहा क्योंकि ये लॉक है। और यहीं पर आपको रियर पार्किंग सेंसर मिल जाता है, यहाँ पर कैमरा भी मिलता है, लेकिन ये एसेसरी में लगा हुआ है, इसमें आपको नहीं मिलेगा। ये कुछ एसेसरी इस कार में लगी हुई है अलग से, तो ये सारा मैंने दिखा दिया। पीछे का बम्पर डुअल टोन में देखने को मिल जाएगा। ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिल जाती है। काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा। और यहीं पर इस कार के फ्यूल टैंक की बात करें तो 40 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है। माइलेज देती है अट्ठारह पॉइंट पचहत्तर किलोमीटर पर लीटर का एरिया माइलेज, जैसा कि कंपनी दावा करती है, वो चीज़ मैंने आपको बता दी। और ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी, काफ़ी अच्छा लुक है। और बात कर लेते हैं इसके प्राइस की, तो एक्स शोरूम कीमत इस कार की पाँच लाख सत्तानवे हज़ार रुपये के समथिंग आपको देखने को मिलेगी और वहीं पर ऑन रोड कीमत छः लाख तिहत्तर हज़ार रुपये के समथिंग देखने को मिलेगी। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।